नमस्कार दोस्तों। दोस्तों two wheeler loan सीरीज़ में आज हम बात करने वाले हैं Jammu and Kashmir bank two wheeler loan के बारे में। दोस्तों, जैसे कि हम ऑलरेडी टू व्हीलर्स पे भी काफ़ी सारे वीडियोस बना चुके हैं, S B I super bike loan, S B I bike loan, इसके अलावा auto loans पे काफ़ी सारे वीडियोस बन चुके हैं, जैसे कि पर्सनल व्हीकल लोन पे, कमर्शियल व्हीकल लोन पे। ये ऑलमोस्ट सभी banks की जो स्कीम्स हैं, मेजर स्कीम्स हैं, हम कवर कर चुके हैं। अगर आप कोई पर्सनल व्हीकल लेना चाहते हैं, कमर्शियल व्हीकल लेना चाहते हैं या कोई बाइक, स्कूटी, मोपेड कुछ भी लेना चाहते हैं तो आप इन वीडियोस को एक बार ज़रूर देख लें, ताकि आप इनमें से जो बेटर स्कीम है वो चुन पाएँ। क्योंकि जो banks के रेट्स हैं वो वेरी करते हैं, चार्जेस वेरी करते हैं, तो आप प्लीज़ इन वीडियोस को एक बार देख लें ताकि आप बेटर स्कीम है जो चूज़ कर पाएँ। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप जम्मू एंड कश्मीर bank से two wheeler loan kaise le सकते हैं, क्या-क्या documents लिए जाएंगे आपसे, कितना लोन मैक्सिमम दिया जाएगा, क्या interest rate होगा, क्या margin रिक्वायरमेंट्स होंगी, security क्या ली जाएगी और उसके अलावा charges क्या लगेंगे आपको। मैं हूं आपका दोस्त रोहित, स्वागत करता हूं आप सबका techie pandit में। जुड़े रहिए हमारे साथ और भी ऐसे इंफॉर्मेशनल वीडियोस के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, सबसे पहले इस लोन स्कीम का purpose क्या है। तो इस स्कीम के अंडर आप कोई scooter, scooty, motorcycle, moped, battery operated scooty, scooter या कोई भी मेक और मॉडल का two wheeler आप ले सकते हैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए। eligibility criteria क्या रखा गया है, मिनिमम एज 18 इयर्स और मैक्सिमम एज जो है 65 इयर्स रखी गई है। और जो मिनिमम नेट एनुअल इनकम रखी गई है 75,000, तो कम से कम 75,000 इनकम होनी चाहिए एप्लीकेंट की, तभी वो स्कीम के लिए एलिजिबल है। और एज जो है वो मिनिमम 18 इयर्स और मैक्सिमम 65 इयर्स। हाँ, 16 इयर्स वाला भी को एप्लीकेंट हो सकता है अगर जो आप स्कूटर या स्कूटी ले रहे हैं उसका इंजन 55 सीसी से कम हो। तो नॉर्मली जो loans होते हैं 18 इयर्स मिनिमम एज होती है और मैक्सिमम इसमें रखी गई है 65 इयर्स।
और प्रोफेशन कौन-कौन से प्रोफेशन हैं जो वैलिड हैं इस लोन को लेने के लिए? तो कोई भी employees, government, semi government undertaking, autonomous body, तो कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय भी ले सकता है, सेमी गवर्नमेंट का एम्प्लॉय भी ले सकता है, ऑटोनॉमस बॉडी जैसे कि यूनिवर्सिटीज़ वगैरह उनके एम्प्लॉयज़ भी ले सकते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग जैसे कि banks या किसी पब्लिक सेक्टर कंपनी में जो काम करते हैं, प्राइवेट कंपनीज और रिप्यूटेड एस्टैब्लिशमेंट्स। उसके अलावा प्रोफेशनल्स, सेल्फ एम्प्लॉयड, बिजनेसमैन या कंट्रैक्चुअल एम्प्लॉयज़ जैसे कि रहबर तालीम और रहबर ज़राअत के एम्प्लॉयज़ हैं। तो रहबर तालीम और रहबर ज़राअत ये दोनों कंट्रैक्चुअल जॉब्स हैं जे एंड के में। रहबर तालीम टीचर है और रहबर ज़राअत जो है वो एग्रीकल्चर में है, तो ये लोग भी एलिजिबल हैं। पेंशनर्स, फैमिली पेंशनर्स जो jk bank से पेंशन ड्रॉ कर रहे हैं, उसके बाद में जो लोग एग्रीकल्चर कर रहे हैं और स्टूडेंट्स जो अपने फादर और मदर के साथ को एप्लीकेंट हो सकते हैं, या हाउस वाइफ्स जिनकी एज 18 इयर्स या उससे ज़्यादा है वो भी को बोरोवर हो सकती हैं अपने स्पाउस के साथ, और उनके स्पाउस की इनकम ही काउंट होगी लोन के लिए। तो मिनिमम एम्प्लॉयमेंट, कम से कम एम्प्लॉयमेंट चाहिए एक साल की। अगर आप जिस भी करंट एम्प्लॉयमेंट में हैं, वो अगर आप जॉब में हैं तो कम से कम छः महीने से आप उस जॉब में होने चाहिए। और अगर आप बिज़नेस में हैं तो कम से कम एक साल से आप उस बिज़नेस में होने चाहिए। और अगर आप कंट्रैक्चुअल एम्प्लॉय हैं, गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग के, ऑटोनॉमस बॉडी के, पब्लिक सेक्टर के, तो आप जो करंट कंट्रैक्चुअल जॉब है वो कम से कम एक साल से होने चाहिए उस जॉब में। और जो आपका रिमेनिंग कंट्रैक्ट पीरियड, जितना आपका कंट्रैक्ट पीरियड बचा है उसी में आपको लोन रिपे करना होगा। अगर आपका एक साल का कॉन्ट्रैक्ट बचा है तो आपको एक साल में ही पूरा लोन ख़त्म करना होगा। quantum, तो कितना लोन मिलेगा आपको? कम से कम पच्चीस हज़ार और ज़्यादा से ज़्यादा ढाई लाख रुपए इस स्कीम के अंदर मिलेगा। और अगर आपकी रिक्वायरमेंट जो है वो ढाई लाख से ज़्यादा की है तो और भी बहुत सारी स्कीम्स हैं, जैसे कि S B I super bikes loan scheme, जिस पे ऑलरेडी हम वीडियो बना चुके हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो आप उस स्कीम में लोन ले सकते हैं। और अगर ढाई लाख तक चाहिए तो इस स्कीम में भी ले सकते हैं। और इसके अलावा और भी banks के बहुत सारी स्कीम्स हैं।
डॉक्यूमेंटेशन क्या लिया जाएगा आपसे? जो बोरोअर है उसका केवाईसी, केवाईसी में आपका एड्रेस प्रूफ जैसे कि Aadhaar card, electricity bill, landline connection bill या कोई भी वैलिड एड्रेस प्रूफ। उसके बाद में आपका आईडी प्रूफ जैसे कि PAN card, driving licence, voter ID. उसके बाद में आपका लेटेस्ट फोटोग्राफ्स और व्हीकल जो ले रहे हैं आप उसकी इनवॉइस जो आपको डीलर से मिलेगी, जिस पे उसकी कॉस्ट वगैरह मेंशन्ड होगी। तो उसके अलावा इनकम प्रूफ लिया जाएगा। जो इनकम प्रूफ है वो वेरी करेगा। अगर आप सैलरीड हैं तो आपको लेटेस्ट सैलरी स्लिप्स देनी होंगी अलॉन्ग विद फॉर्म 16 जो कि आपको अपने एम्प्लॉयर से मिलेगा। और अगर आप बिजनेसमैन हैं तो आपको अपने बिजनेस की ऑडिटेड बैलेंस शीट, पीएनएल और उसके बाद आईटीआर की कॉपीज़, इनकम टैक्स रिटर्न की कॉपीज़ देनी होंगी, लेटेस्ट इनकम टैक्स रिटर्न्स। अगर आप किसी और प्रोफेशन में हैं, जैसे कि आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या कोई फार्म फार्मिंग करते हैं या कोई और काम करते हैं, तो आपको उस केस में भी आईटीआर्स देनी होंगी। उसके अलावा अगर आप सेम bank से हैं, सेम bank में आपकी सैलरी आ रही है, सेम bank के साथ आप ऑलरेडी बिजनेस कर रहे हैं तो कोई इश्यू नहीं है। बट आप अगर किसी और bank के साथ बिजनेस कर रहे हैं तो आपको लेटेस्ट जो है वो लास्ट सिक्स मंथ्स की स्टेटमेंट्स देनी होंगी। तो interest rate क्या चार्ज करता है j&k bank? तो प्रेजेंट इंटरेस्ट रेट्स आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, 7.20 जो आरएलआर है प्लस टू परसेंट, ये फिक्स्ड दो फॉर्मूलाज हैं। दूसरा R L R plus one point five zero floating, तो ये टोटल बनता है 9.20 फिक्स्ड और 8.70 फ्लोटिंग। और जो वीमेन बोरोवर्स हैं, फीमेल बोरोवर्स हैं, उनके लिए 0.25 बेसिस पॉइंट्स की छूट है। तो आप फीमेल को को बोरोवर बना सकते हैं ये 0.25 बेसिस पॉइंट्स की छूट लेने के लिए। तो ये रेट्स जो हैं जो चेंज होते रहते हैं।
आप जब भी लोन लें तो आप जो लेटेस्ट रेट्स हैं वो कंफर्म कर लें bank से या bank की वेबसाइट से या फिजिकली bank में जाके। और j&k bank के टू व्हीलर के रेट्स काफ़ी कम हैं, बट फिर भी अगर आप लोन लेने जा रहे हैं तो आप एक बार जो ऑलरेडी हमने वीडियोस बना चुके हैं एक बार वो देख लें और कंपेयर कर लें थोड़ा सा, ताकि आप एक बेटर ऑप्शन चूज़ कर सकें। उसके अलावा रीपेमेंट टेनर कितना है, तो मैक्सिमम जो रीपेमेंट टेनर है वो फाइव इयर्स का है, यानी कि सिक्सटी ई एम आईज़ में आपको ये लोन रीपे करना होगा। और लोन security के लिए bank क्या करता है, आपके जो व्हीकल होता है उसकी हाइपोथिकेशन होती है। तो आपका जो आरसी सर्टिफिकेट होगा, रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, उस पर bank का नाम रहेगा। वो तब तक रहेगा जब तक कि आप लोन रीपे नहीं कर देते। जब आप लोन रीपे कर देते हैं तो आप bank से परमिशन लेके उस नाम को हटवा सकते हैं। और हाइपोथिकेशन के अलावा अगर आप कोई एम्प्लॉय हैं सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या ऑटोनॉमस बॉडी के जो j&k bank के थ्रू सैलरी लेते हैं, तो आपको किसी तरह के कोई कोलैटरल देने की ज़रूरत नहीं है। बट अदरवाइज़ अगर आप इस कैटेगरी में बिलोंग नहीं करते हैं, आप j&k bank से बिज़नेस नहीं कर रहे हैं, तो उस केस में आपको गारंटी देनी होगी, एटलीस्ट एक आदमी की गारंटी देनी होगी। और प्रेफरेबली bank उसी को प्रेफर करेगा जो bank के साथ ऑलरेडी डील कर रहा है, और जो आपका गारंटर है उसकी वर्थ कम से कम इतनी होनी चाहिए कि वो आपके लोन को रीपे कर सके। उसके बाद में margin, तो margin वह अमाउंट होता है जो आपको खुद से देना होता है अदर देन लोन। तो अगर आप लोन एक लाख तक का ले रहे हैं, जो आपका जो सॉरी जो आपका जो टू व्हीलर है उसकी इनवॉइस वैल्यू जो है, एक्स शोरूम प्राइस जो है, अगर वो एक लाख तक है तो टेन परसेंट margin है, यानी कि नाइन्टी परसेंट bank finance कर देगा अगर आपकी व्हीकल की कॉस्ट एक लाख तक है, और टेन परसेंट आपको खुद से देना होगा। तो एक लाख तक अगर आप ले रहे हैं तो नाइन्टी थाउजेंड bank दे देगा और दस हज़ार आपको खुद से देने होंगे। लेकिन अगर आपके व्हीकल की जो एक्स शोरूम प्राइस है वो एक लाख से ज़्यादा है, फॉर एग्जांपल दो लाख है, तो उस केस में आपको ट्वेंटी थाउजेंड खुद से देने होंगे और one lakh eighty thousand bank आपको फाइनेंस कर देगा। जो quantum है वो भी अमाउंट के हिसाब से वेरी कर रहा है, margin भी अमाउंट के हिसाब से वेरी कर रहा है।
तो चार्जेस क्या लेगा J&K bank? One percent of the loan amount, minimum five hundred और मैक्सिमम टू थाउजेंड। तो ये चार्जेस हैं, ये भी bank टू bank वेरी करते हैं, ये भी आप चेक कर सकते हैं बाकी बैंक्स के two wheeler loan schemes को देख के, उनके वीडियोस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चार्जेस जो हैं इन पे भी वेवर चलता रहता है और J&K bank mostly daily Excelsior paper में या लोकल पेपर्स में पब्लिश करता है जब ये वेवर चल रहे होते हैं मोस्टली फेस्टिवल सीजन में। तो आप ये चेक कर सकते हैं bank में जाकर जब भी आप लोन लें कि वेवर bank दे रहा है इस टाइम कि नहीं दे रहा है। वेवर देगा तो आपका कम से कम हज़ार से दो हज़ार के बीच में बच जाएंगे। उसके अलावा एक चार्जेस और होते हैं स्टैम्प ड्यूटी, ये स्टेट टू स्टेट वेरी करती है, हर एक स्टेट की अलग स्टैम्प ड्यूटी है, वो भी कस्टमर को ही बेयर करनी पड़ती है। तो ये था Jammu and Kashmir bank two wheeler loan. तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो, कमेंट करके कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। Thank you for watching.